श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। पूज्य गुरु जी के श्रीमुख से मालेगांव में पुण्य श्री शिव महापुराण कथा चल रही थी। आज मालेगांव में हो रही शिव महापुराण कथा का सातवां और आखिरी दिन था। आज की कथा में गुरुजी ने दो नए उपाय बताए हैं। पहला, मनोकामना पूर्ति के लिए शिवलिंग में जल कैसे चढ़ाना चाहिए। दूसरा, यदि विवाह में देरी हो रही है तो जल्दी विवाह कराने का उपाय। इसके अलावा गुरुजी ने सीहोर में कंकर शंकर की पूजा से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बताई है कि हमें सीहोर के कंकर शंकर की पूजा कैसी करनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो को पूरा देखें और आखिरी तक बने रहें। सबसे पहले आपको बता दूं, आज की कथा में गुरुजी ने बताया है इस सात दिन की मालेगांव की कथा में मांस और मदिरा की दुकानों की बिक्री सबसे कम रही। लोग लोगों ने दुकानों से खरीदा नहीं और इसके अलावा दुकानदारों ने भी अपनी दुकानें बंद रखी और मालेगांव में हो रही इस कथा में अपनी सेवा दी। इसके बाद गुरुजी ने बताया कि अभी तक की सबसे अभी तक की सभी कथाओं में मालेगांव की कथा में अब तक सबसे ज़्यादा लोग कथा सुनने के लिए आए हैं और आज तो रिकॉर्ड ही टूट गया। आज की कथा में लगभग ग्यारह लोग कथा सुनने के लिए आए थे। इसके अलावा गुरुजी ने बताया है कि मालेगांव की शिव महापुराण कथा और बड़ोदरा की शिव महापुराण कथा ऐसी कथा है जिसमें किसी के भी पास दान गया, जैसे कि वहाँ के बाउंसर के पास या फिर उस समिति के कार्यालय के पास जो दान गया है, उन्होंने वो दान अपने पास ना रखकर वेतले सेवा समिति और पूज्य गुरुजी के कार्यालय में जमा करवाया। इसके अलावा किसी कथा में ऐसा नहीं किया गया है। यदि आप पूज्य गुरुजी की वितले सेवा समिति को दान देना चाहते हैं तो आप उनके कार्यालय में ही जाकर दान करें। यदि आप कहीं और किसी और को दान दे देते हैं तो वो दान वहाँ तक नहीं पहुँचता। इसलिए आप ध्यान रखें कि आपको वित्तलेश सेवा समिति के कार्यालय में जाकर ही दान देना चाहिए। आज की कथा की पहली जानकारी, यदि हमारे जीवन में दुख आता है तो वह दुख तुरंत नहीं हटता, इसलिए किसी बाबा के पास जाकर अपना समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए। आपका दुख अपने आप को मिटाना पड़ता है। एक लोटा जल लें और शिवजी पर चढ़ाएं, एक बेलपत्र चढ़ाएं और बस से कामना करें, आपका दुख मिटा देंगे। और इसके अलावा भजन कीर्तन करें, भगवान की भक्ति में डूबे, दुख अपने आप कटने लगता है। अपने दुख को काटने के लिए किसी अंधविश्वास में नहीं पड़ना चाहिए, किसी बाबा के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। अगली जानकारी, शिव महापुराण कथा कुंभ के मेले जैसी होती है। बस शिव महापुराण कथा और कुंभ में केवल एक फर्क होता है। कुंभ के मेले में माता पिता, पत्नी या अन्य परिवार के लोग खो जाते हैं और शिव महापुराण कथा में लोग शिव भक्ति में खो जाते हैं। यहाँ कोई किसी को नहीं ढूंढता, सब शिव में खोए रहते हैं। आज की कथा की अगली जानकारी, अपने मन में लोभ, अहंकार और दुश्मनी नहीं आनी चाहिए। यदि हमारे मन में ये सब आ जाता है तो हमारा शरीर रूपी बर्तन बदबू मारने लगता है। जैसे कि हींग की डब्बी खाली होने के बाद कितना भी साबुन से धो ले पर उसकी गंध नहीं जाती, वैसे ही यदि हमने पूर्व जन्म में भजन और कीर्तन नहीं किया होता है तो हमें इस जन्म में भी भजन और कीर्तन में हमारा मन नहीं लगता। यदि हमने पूर्व जन्म में भजन कीर्तन भगवान की भक्ति की होगी तो हमारा इस जन्म में भगवान की भक्ति में मन लग ही जाता है।
आज की कथा की अगली जानकारी, कभी भी हमें अपना घर के मन, घर में मंदिर नहीं बनवाना चाहिए, बल्कि मंदिर में अपना घर बनाना चाहिए। यानी कि कभी हमें ये नहीं कहना चाहिए कि हमारे घर में हमने मंदिर बनवाया है, बल्कि हमें हमेशा यह कहना चाहिए कि हमारे, हमने मंदिर के अंदर अपना घर बनाया है, क्योंकि जिसके घर में हम रहते हैं उस घर के मालिक के ऊपर पूरे परिवार की जवाबदारी रहती है। यानी हम भगवान के मंदिर में अगर अपना घर बनाते हैं तो हमारे पूरे परिवार की जिम्मेदारी भगवान स्वयं उठाते हैं। आज की कथा की अगली जानकारी, यदि आप सीहोर गए हैं और यदि आप वहाँ कंकर शंकर की पूजा करना चाहते हैं तो आप वहाँ कंकर शंकर की पूजा करें, जल चढ़ाएं, पंचामृत चढ़ाएं, फल फूल जो भी आपके पास सामग्री है सभी सामग्री आप कंकर शंकर को समर्पित करें। जैसे आप शिवलिंग की पूजा करते हैं बिल्कुल आपको वैसे ही कंकर शंकर की पूजा करनी है, लेकिन पूजा करने के बाद कंकर शंकर को हर कहीं छोड़कर नहीं आना है। आपने पूजा कर ली है तो पूजा करने के बाद उस कंकर शंकर को उठाकर एक तरफ कहीं व्यवस्थित रख, अच्छे स्थान पर रख कर आना है। गुरुजी ने आज की कथा में ये बात सभी को बताई है। आज की कथा की अगली जानकारी, आज की कथा का पहला पत्र संगीता जी ने चालीस गांव से लिखा है। वे लिखती है, गुरुजी मेरे पति बारह साल से मेरी पति बिना किसी को बताए कहीं चले गए थे, बहुत ढूंढा पर वे नहीं मिले। हमने सोचा वे दुनिया में ही नहीं है। फिर अभी मुझे पता चला कि मालेगांव में कथा हो रही है। मैं दूसरे दिन की कथा सुनने कथा पंडाल में आई और वहीं कथा पंडाल में बैठकर मैंने बाबा से कामना की कि बाबा मेरे पति को वापस लौटा दो, मेरा सुहाग मुझे लौटा दो। बारह साल हो गए, उनकी कोई खबर नहीं है, हमने उन्हें देखा नहीं है, हमें पता भी नहीं है कि वे इस दुनिया में है भी या नहीं। और जब मैं घर पहुंची तो मुझे खबर मिली कि मेरे पति जीवित हैं और तीन दिन में घर लौट रहे हैं। हमें उनका फ़ोटो भी प्राप्त हुआ और मैंने फ़ोटो पत्र में लगाया है। मैं बहुत खुश हूँ, बाबा ने मुझे मेरा पति लौटा दिया। आज मैं फिर से कथा में बाबा को धोख लगाने के लिए आई हूँ। आज की कथा का दूसरा पत्र मीरा जी ने जलगांव से लिखा है। वे लिखती हैं, गुरुजी मेरी बहू सत्रह साल से कभी बीमार नहीं पड़ी, एक गोली उसने नहीं खाई, लेकिन अचानक से वो बहुत बीमार हो गई। हमने लाखों रुपए खर्च किए लेकिन वो ठीक नहीं हुई। हमने हॉस्पिटल चेंज किया, वहाँ डॉक्टर ने बताया कि मेरी बहू को पैरालिसिस हो गया है, जिसमें दिमाग के सेंसेस ने काम करना बिल्कुल बंद कर दिया है। हम हताश हो गए, कुछ समझ नहीं आ रहा था। तब मेरी बेटी ने मुझे आपकी कथा के बारे में बताया। अब मैं तो मैं और मेरा बेटा तो हॉस्पिटल में थे, हम वहाँ कहाँ कथा सुनते, तो हमने मोबाइल पर ही गुरुजी आपकी शिव महापुराण कथा सुनी और कथा में आपने एक बार पशुपति व्रत के बारे में बताया। जब इंदौर में कथा हो रही थी तब कथा में से आने के बाद मैंने पशुपति व्रत किया और मेरी बहू जो कई समय से बीमार थी उसकी तबीयत में सुधार आने लगा, वो ठीक होने लगी। हम बाबा को धोख लगाने के लिए कुबेरेश्वर धाम सीहोर जा रहे हैं। आज की कथा का तीसरा पत्र किरण जी ने लिखा है। वे लिखती, गुरु जी मेरी तबीयत अचानक बहुत ज़्यादा खराब हो गई, मुझे कोई इन्फेक्शन हो गया था जिसके कारण मुझे यूरिन नहीं आ रहा था। घर वाले बहुत परेशान होने लगे, घर वाले एक लोटा जल शिवजी पर चढ़ाने लगे। मैं धीरे धीरे ठीक हुआ और घर आ गया। कुछ समय बाद मेरी तबीयत फिर से बहुत अधिक बिगड़ गई। घर वाले ने मुझे हॉस्पिटल में एडमिट करा और शिवजी पर एक लोटा जल चढ़ाते रहे, जल झेल कर लाते, मुझे पिलाते, एक चढ़ी हुई बेलपत्र मेरे बिस्तर के पास लाकर रखते। यह करते करते मैं धीरे धीरे ठीक हो गया और वापस घर आ गया। घर आकर मैंने माँ से पूछा, माँ डॉक्टर ने तो बोल दिया था कि मैं ठीक हो ही नहीं सकता, फिर मैं कैसे ठीक हो गया, मुझे बताओ। माँ ने मुझे एक लोटे जल के बारे में बताया, उसकी महिमा और उसके महत्व के बारे में बताया। तभी से मैंने शिवजी पर एक लोटा चढ़ाना चालू कर दिया। मैं भगवान की शिव की भक्ति में डूब गया। बाबा से रोज जल चढ़ाता और बाबा से अपने लिए एक सरकारी नौकरी की कामना करता। बाबा से कहता, बाबा सब कहते हैं कि मेरी सरकारी नौकरी नहीं लग सकती, मैं सरकारी नौकरी नहीं कर सकता। बाबा आपको मेरी सरकारी नौकरी लगवानी है और सभी लोगों को जवाब देना है। और गुरुजी बाबा ने मेरी सरकारी नौकरी लगवा दी। मैं बाबा को यहाँ कथा में धोख लगाने के लिए आया हूँ। आज की कथा का तीसरा पत्र साहिला जी ने लिखा है। वे लिखती हैं, गुरुजी मैं अपनी कॉलेज की डिग्री को लेकर बहुत चिंतित थी। फिर मुझे आपकी कथा के बारे में पता चला। मैंने आपकी कथा सुनना चालू किया। एक लोटा जल रोज शिवजी पर चढ़ाने लगी। बेलपत्र पर शहद लगाकर बाबा को चढ़ाया और बाबा से कहा, बाबा मुझे कॉलेज चाहिए, अगर वही कॉलेज मुझे मिल गया तो मैं तुम्हारा दरवाज़ा कभी नहीं छोड़ूंगी, तेरे चरणों में ही रहूंगी। और बाबा ने मुझे वही कॉलेज दिया जो मुझे चाहिए था। और आगे चलकर मुझे एक बार अपनी फ़ीस भरनी थी और मेरे पास फ़ीस के लिए पैसे नहीं थे। बाबा ने मेरी एक लाख रुपए की फ़ीस भी भरवा दी। मैं बाबा को कथा में धोख लगाने के लिए आई। बाबा ने मेरी मनोकामना पूरी की है। आज की कथा का पहला उपाय मनोकामना पूर्ति के लिए। यदि आप किसी कामना से शिवलिंग पर जल चढ़ा रहे हैं तो जब भी हम शिवजी पर जल चढ़ाएं तो शिवलिंग में सबसे पहले गणेश जी के स्थान पर जल चढ़ाएं, फिर कार्तिकेय जी के स्थान पर जल चढ़ाएं, उसके बाद अशोक सुंदरी वाली जगह पर जल चढ़ाएं, फिर माता पार्वती के हस्तकमल पर जल चढ़ाएं, उसके बाद शिव जी पर जल चढ़ाएं, उसके बाद शिवलिंग पर टंगी जलहरी में जल चढ़ाएं, उसके बाद आप नंदी पर जल चढ़ाएं। इसी प्रकार आपको मनोकामना पूर्ति के लिए शिवलिंग में जल चढ़ाना है और जल चढ़ाने के बाद बाबा से अपने मन की कामना करना है। जब आप जल चढ़ा रहे हैं तब आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते रहना है। बाबा आपकी मनोकामना तीन महीने में ही पूरी करेंगे। दूसरा उपाय, जिनकी भी शादी नहीं हो रही है, तीस साल हो गए, पैंतीस साल हो गए, शादी टल ही रही है, शादी में अड़चने आ रही है, तो जब भी आप शिवलिंग पर जल चढ़ाएं तो माता अशोक सुंदरी वाले स्थान से जल चढ़ाते हुए, शिवलिंग पर जल चढ़ाते हुए और फिर माता अशोक सुंदरी के स्थान पर ही जल चढ़ाते हुए खत्म करना है। यानी आपको शिव अशोक सुंदरी के स्थान से जल चढ़ाना शुरू करना है और माता अशोक सुंदरी के स्थान पर जल खत्म करना है। यानी कि सबसे पहले अशोक सुंदरी वाली जगह जल चढ़ाएं और बिना धार को रोके हुए शिवलिंग में आसपास जल चढ़ाते हुए शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाएं और उसी धार से शिवलिंग में अशोक सुंदरी के स्थान पर जल ले जाकर आपको धार वहीं रोकना है। धार बीच में रुकनी नहीं चाहिए, अशोक सुंदरी से शुरू होकर अशोक सुंदरी पर ही खत्म होनी चाहिए।
बाबा जिसकी भी शादी नहीं हो रही है उसकी शादी तीन महीने में बाबा पूरी करेंगे। आज पूज्य गुरु जी की मालेगांव की पुण्य शिव महापुराण खत्म हो चुकी है। इसके बाद गुरु जी की अगली कथा दो जनवरी से नौ जनवरी तक छत्तीसगढ़ के बालोदा बाजार के कोकड़ी गांव में होने वाली है। इस कथा को गुरुजी ने आशुतोष शिव महापुराण नाम दिया है और इस कथा में गुरुजी हमें बेलपत्र के नीचे हल्दी वाले जल का उपाय बताएंगे। यदि कत-, इस कथा की संपूर्ण जानकारी और उपाय आपको इसी चैनल पर मिलेंगे। मैं इसका वीडियो अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ जिसमें मैंने इस कथा की संपूर्ण जानकारी दी है। इसके अलावा आप बालोदा बाजार के कोकड़ी गांव तक, कथा पंडाल तक कैसे पहुंच सकते हैं उसकी भी पूरी डिटेल बताई है। यदि आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो की लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूंगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप गुरुजी की सभी कथाओं की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करवाएंगे, कर पाएंगे। यदि आज का वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी आज की कथा किसी कारणवश नहीं सुन पाए हैं तो इस छोटे से वीडियो के माध्यम से आज की कथा का वो रसपान कर सके और सम-, अपने समय को बचा सके। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।